हेलो फ्रेंज विल्कम टू एस्क्रिप्टो आज किस वीडियो की अंदर बात करेंगे क्रिप्टो मार्केट की बारे में क्यों यहां पर इतना बड़ा डंप हम लोग को देखने को मिला और हम लोगों ने इसकी उपर डिसकेशन भी आप लोग के साथ में किया था और आज किस न्यूज और अपडेट की उपर उसकी उपर अपडेट देंगे अड़ आप लोग को पता है काल की दिन जो है यहां पर लगभग वान ट्रिलियन की आसपास जो है मार्केट की आप यहां पर पहुंच गया था लेकिन अब धीकी टाइम पर 938 बिलियन जो है मार्केट की 5-6% डाउन यहां पर चला गया है और अब भी आकर और इससे जादा जाएंगे तो लगभग यहां पर 90% तक सारे जो है स्क्राच यहां पर हो सकते हैं इसा हम लोग को लग रहा है तो चलिए वीडियो को शूरू करें उससे पहले अगर आप लोग इस चानल की उपर पहले बार वीजिट करें तो चानल को सस्क्राइब कर लिजें और वेल की आइकन को क्लिक कर दीजें ताकि आप लोग को ऐसी वीडियो जो है टाइम टू टाइम इस चानल की उपर मिलता रहेगा तो चलिए वीडियो को शूरू करते सबसे पहले बिटकें की अगर हम लोग यहां पर देखते तो 5-6% की यहां पर डंप आंड एथिरियुम की अंदर जो है सबसे ज्यादा डंप हम लोग को देखने को मिला और ग्रीडी की इंडेक्स को देखते तो 24 तक यहां पर आ चुका है विटकें की अंदर थोड़ा सा हलका जो है यहां पर बाइंग अप्शन यहां पर देखने को मिलना है तो चलिए अभी निवज और अपडेट की बात करें देखें सबसे बड़ा जो निवज है यह सिप्टेमबर मंथ की अंदर यहां पर आने वाला है तो अगर आप लोग प्रिभीएस यहां पर देखें तो यहां पर सेप्टेमबर मंथ जो है बेरिस ÇokBERT Adm कि अंदर है तो चलिए अभी हम लोग यहां पर देख ते कि मार्केट यहां पर डंप कियूं गया है तो सबसे बड़ा जो रिजन है यहां पर बाइनांस की यह हो सकता है क्यूंकि देखें बाइनांस नहीं यहां पर अपडेट दिया है जो वहां पर जो है USDC, USDP and TUSD जो है वो आप्टोमेटिक जो है आप लोग का यहां पर convert हो जाएगा BUSD की अंदर तो बाइनस की USDT की अंदर यहां पर convert हो जाएगा तो यह बहुत ही मतलब एक तो यह जो है सबसे आच्छा न्यूज भी इसको मान सकते क्योंकि देखिए यहां पर USDT दंप हो जाता है कभी यहां पर collapse कर जाता है और लूना की USDT जो है वो collapse कर गया तो जिसकी वज़े से यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर चल ला है और यहां पर अगर आप लोग देखेंगे तो और आप लोग यहां पर trade कर रहे या तो आप लोग यहां पर तेकर आउन हो को यहां जो है US की inflation rate को लेके यहां पर सारे बेटे हुए और यहां पर आप लोग को पता है 75 basic point जो है 3.25 आकरिंग जो है क्याक्स को यहां पर बनाए गया है लेकिन अभी जो है यह CPI data अभी आने वाला है और यहां पर जो है सारे तो अंधाजा लगा रहे है कि यहां पर जो है थोड़ा सा और भी हाई यहां पर हो सकता है inflation rate को यह जो है थोड़ा सा concern market की अंदर पहले से था although September month की अंदर सारे event है और September month में आप लोग को already जो है यहां पर downtrend देखने को मिल दा है और यहां पर अगर आप लोग देखेंगे तो यहां पर डंप होता है और उसके बात में 2014-17 के अंदर यहां पर all time high यहां पर create करता है तो जिसकी हिसाब से अगर आप लोग यहां पर देखेंगे तो अभी की जो chart है अभी आप लोग को वही जो situation यहां पर दिख रहा है next अगर हम लोग यहां पर light chart की उपर चलते हैं यहां पर थोड़ा सा देखने कोसिच करते हैं हमने यहां पर one week की chart लिया है अगर आप लोग यहां पर देखेंगे 2018 की chart को तो यह लगभग इसकी hike जो है लगभग 19,000 तक यहां पर लगया था अभी की time पर price अगर देखेंगे तो इससे थोड़ा सा down आ रहे तो अभी अगर आप लोग को यहां पर buy करना है तो यहां पर एक zone जो है आप लोग यहां प यहां से थोड़ा सा down जाता है तो लगभग 12-13,000 तक यहां पर price आ सकता है क्योंकि यहां पर आप लोग देखेंगे support zone यहां पर देखने को नहीं मिलना है तो 13-12,000 जो है यहां पर आ सकता है अगर यह जो area है यहां पर break करता है तो तो देखते है अगर जाके क्या कुछ होत और यहां पर चल ला है लगभग 11-10 point तक यहां पर आ चुका है तो यह जब तक यहां पर बढ़ता रहेगा तो यहां पर inflation rate जो है सबसे ज़्यादा आने की उमीद यहां पर रख सकते है तो अभी कि यह जो spike हो रहा है तो लगभग यहां पर 122 तक यहां पर जाने की उमीद जो है यहां पर है देखते हैं आगे जी क्या कूछ होता है क्योंकि देखिए अभी तो महेंगाई तो market की अंदर है और inflation rate, CPI, data यह सारा चीज़ जब तक नहीं आता है तब तक जो है यह सारा market ऐसे ही रहने वाला है तो यहां पर देखेंगे तो all time high की तरफ यह लोग जा र रखना है और फिर बिटकाइन की यह वान हर्स की चार्ट है और हमने जो है काल की वीडियो सामद की टाइम आप लोग को दिया था कि बिटकाइन के अंदर जो possible है यहां पर upside की moment लेगा या तो यहां से downtrend आ सकता है और downtrend आएगा तो लगभग यहां पर 17,650 डोलर जो है इस से टच करेगा तो अब भी अगर आप लोगों ने बाई नहीं किया तो एक जोन है 17,000 तक आप लोग को अभी की टाइम पर यहां पर देख सकते अगर यहां पर प्राइस आ जाता है तो आप लोग यहां से एक बाइंग जोन देख सकते बिटकाइन के अंदर अगर आप मार्केट है यहां पर लगातार डाउन ट्रेंड की अंदर जा रहा है क्योंकि देखे सारे इवेंट है प्लॉस यहां पर इथिरियम की मर्ज भी यहां पर होने वाला है प्लॉस यहां पर दूसरी बात भी आप लोग को यहां पर ध्यान रखना है क्योंकि एथिरियम की यहां पर बंद करेंगे और वहां पर थोड़ा सा प्यानिक आएगा तो मार्केट की अंदर आप लोग यहां पर आने वाला है तो आप लोग अगर बाय नहीं किये तो मेरे हिसाब से 17,000 एक प्राइस जोन आप लोग लगा लिजिए और यहां पर लगभग 14,13 यहां पर जो है दो बीट आप लोग लगाते रखिए और मार्केट ऐसा हो सकता है कि मार्केट की अंदर जो है एक बड़ा डंप हम लोग को देखने को मिले लगभग 13,000 तक और वहां से जो है फिर से बापस यहां से जो है आप साइड के मोमेट ले जाए और यहां पर आप लोग को याद रखना है यह जो जोन होगा और यह जो लोग आप लोग को लगेगा यह होगा लाश्ट लोग बिट के लिए और आप लोग इसके लिए तयार रहे है और आप लोग बाइंग बीट जो है पहले से लगा के यहां पर रखिए और जो भी ऑल्ट के इन है जो स्ट्रॉंग ऑल् तो इसको आप लोग को ध्यान में रखना है जरूर यहां पर थोड़ा सा एंटरी जो है आप लोग को लेने के लिए बीट लगा के रखना है तो चले फ्रेंट्स ये था आज की वीडियो वीडियो के अंदर थोड़ा सा इंफरमेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक किजे और चानल पर निव है तो चानल को सब्सक्राइब कीजिए एसे ही वीडो टाइम टू टाइम आप लोग को इसी चानल के उपर मिलता रहेगा